गोड एवनिंग दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल जैयन अकेडमी पर आपका हार्दिक स्वागत है तो बेटा जल्दी से लाइव आजएं फिर आज अपन एक प्रिविएस एयर पेपर वापिस एक नया सोलुशन करने वाले है जो अपका 24 जनवरी मोर्णिंग स्वाडरा हुआ है दो जार उन्निस में तो उसी का आपन स्वाट करने वाले हैं evening shift का अपने देख लिया था 24 जनवरी का आज अपन morning shift की बात करने वाले हैं तो बेटा जल्दी से live आ जाएं फिर अपन देखते हैं कि इस paper में कैसे questions पूछे गए थे कहां से questions आपके उठ रहे हैं कितने questions कैसे मतलब कि दुबारा questions पूछे गए हैं बहुत सारे paper अपने analyze कर ल यूस टोपिक को फिर तो बेटा टाइम नहीं लगाते हुए जल्दी से जल्दी live आ जाएं और जो बच्चे live आ रखे हैं वो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा share कर देए वीडियो की link को बेटा share कर देए और बच्चे भी आपके connect हो जाएं देखो मैं चाहता हूँ इतना time होगे आप previous year के paper जितने भी UPVCAL ने लिए हैं TG2 के मैं सारे के सारे analyze करवा रहा हूँ यहाँ पर तो बेटा मैं मान के चलता हूँ आपके कम से कम 50 plus views तो आज होई जाने चाहिए और तभी जाके बेटा एक मज़ा आता है पढ़ाने का यार मेरे को paper करवाने का तभी तो मज जाएगा जब आप views ज्यादा होईंगे मेरा काम पीटा मैं 100% efficiency साथ कर रहा हूँ प्लीज request है कि आप इस वीडियो को ज्यादा शेर करें ओके तो आपन करते हैं स्टार्ट तो कुछ बच्चे आर के हैं तो देख लेते हैं कौन कोनर रहुल खान गुड इवनिंग सर स्टार्ट करें आगे तो बेटा कोई प्रोब्लम तो नहीं चल रही है कोई किसी परकार की कोई questions वगिरा वो बता रहे थे कुछ questions की 16-17 questions 16-17 questions साथ कुछ कोई data आ रहा था आपका कल तो बेटा वो आप मेरे को हाम पर send कर दें बता दूंग आपको राम राम राय मीना का रहा तो comment करके या फिर मेरे को personally send कर सकते हो ओके क्योंकि बेटा जो आपके telegram group है उसमें मैं भी aid हूँ मैं देख लेता हूँ कि इत बचों का रहा है परदीव कुमार गुड इमनिंग बिल्कुल गुड इमनिंग 16-26 number questions ठीक है बेटा देख लेंगे आप बेटा personally मेरे को send कर दो ठीक है ना मैं आपको personally बता दूँगा उसको कोई दिक्कत नहीं है आपका doubt है तो बेटा वो मेरा भी doubt है मानके चलो ठीक है ना वो मैं ही solution करने वाला हूँ आपके लिए हूँ यार कभी भी आप question कर सकते हो तो चले फिर बेटा देको views बहुत कम है तो वीडियो शेर कर दो तरहार फिर करना है Q2 पेपर 24 जनुवरी मौर्निग चीट का पेपर अपर बेखने माले हैं पचिसवाला ऑने देख लिए था पतीज का मौनिंग शिट कर देख लिया था ना इवोनिंक नहीं देखा था तो आज मौनिंग बलक कर रहे हैं ठीक सका आपको बता चलेगा कैक ज्यादा ना लगाते हुए देखें पहला कोशन आपको दिखाई देरा स्क्रेंड पे वोई बैटा आपको क्या करना है कोशन को देखना है और उसका एंस्वर करना है ओके देखें कोशन पढ़े बैटा और कोशन पढ़ने के बाद में आपको अगर पृपरली मेरी तो बेटा देखो आप अगर इस कोशन को पढ़ोगी तो बेटा अगर आपके दिमाग में जरूर आएगा कि ये पहले भी कोशन से आपका आ रखा है ये बेटा भी अपन ने पेपर सोलिशन किया था इससे पहले कि अगर मैं बात करू तो बेटा 9 नुमंबर 2016 में जो पेपर वाता TG2 का उसमें भी ये देखो सेम कोशन था उसने ऑप्षिन भी चैंज नहीं किया है बिल्कुल बेटा वहीं से कोशन उठा लिया है है ना सेम डिटो कोशन है नहीं है है ना तो आपको क्या करना है एंस्वर देना है जिन बच्चों ने इसको देखा था वीडियो को प्रोपरली जो रेगुलर देख रहे है वो तो बेटा एंस्वर दे रहे होंगे क्या कि रहें डिसी जनेटर में इंटर फिल्ड कोईल किस से जुड़ी होती है तो किस से जुड़ी होती है बेटा आर मेच श्रंकला में उखे दी पर्दीब कुमार का एक कई ऐंसर अच्य पर्दीब कुमार की ऐंसर अरहे हैं इसके बर्दीब कुमार सुपर्दीब कुमार सुसियरा मेंधा ळाँ good evening sir बंकुल good evening comment में बच्चा comment नहीं आ क्या बात है ये questions आपको पहले भी देखने को मिला है और answer नहीं आ रहा रहे है प्रदेव कुमार ठीक है इसके लावा और बेटा और कोई comment करो यार बहुत कम बच्चे comment कर रहे है रामराय मेना डी राहूल खान डी ओके आपको पता चल रहा है ये कौन से paper में आपका questions पूछा गया था Sam, Rub, Rub, Ditto questions पूछा गया था मुकेस कुमारो के D, देखता हूँ अच्छा खाम, खेम, चंद बोल रहे हैं A, बेटा आपने previous year का question देख, समांतर कर में तो जोड़ती नहीं है Interpol की बात कर रहा है Interpol का जोड़ते हैं, आर में चर्वाइंडिंगे, सीरीज कर में जोड़े जाते हैं ओके, मुकेस कुमारो के, गूड इवनिंग सर, बिल्कूल, गूड इवनिंग वीडियो बिजादा शेयर करते हैं बेटा जिसे और बच्चे भी कनेक्ट होजे और लाइक में तो बेटा कसर न छोड़े हैं आप अच्छा, ड्लीट कर दिया, खेम चंदने देखो तुम ड्लीट कर दिया कोशिन को, गलत हो गया ना, एंसर बोलती है, ओके सर जी बेटा पता चल रहा है क्या, यह कोशिन्स पुछा गया है, मैं एक बार जानना चाहता हूँ, यह कोशिन्स पहले भी आपने किया है क्या इसको अगर आपने बेटा 9 November 2016 बाला पेपर किया है बेटा, मैंने इसे पहले करवाया तो उसमें सेम कोशन थाग नहीं था यह, था, सोरी सर, ओहो, कोई दिक्कत नहीं है, खेम चंद, चले, क्या हो जाएगा बेटा, आर मेचर के सीरीज करब में जुड़ा होता है, इंटरपोल, तो लिख दें, यहां पर, इंटरपोल, आर मेचर, वाइंडिंग के सीरीज में जुड़ा होता है, जानते हैं सारे, ओप्शन हो जाएगा आपका बिल्कुल बेटा डी है ना, देख ले तो में डी है क्या, यही है ना, सारे बचार मेचर वाइंडिंग के सारे अंकला में ब dengyen बीटा, next questions, fixed value का question है, अलग question है यह quashions आपकी up पीचल ने, किसी भी जितने मैने exam करवाईं, उन में नहीं पूचा ता, हो सकता है किया और exam है, पूचा होगा, सारे exam करेंगे अपन, तो बेटा काफी अच्छा question है, किसी पूर्णत्य आभी चिस्सा अंबल बैटरी, मतलब LED Acid Battery की बात कर रहा है LED Acid Battery का विशिष्ट गुरुतव क्या होता है गुरुतिविय नेतांग की बात कर रहा है आपके LED Acid Battery में जो क्या बरा जाता है LED Acid Battery में आपका H2SO4 क्या बरा जाता है H2SO4 ये कोशन सारक है LED Acid Battery में एक्ट्रोलाइड गुरुप में क्या यूज करते है, S2SO4, इसका गुरुतिविय नेतांग पुचा है, तो गुरुतिविय नेतांग कितना होता है, फिक्स डाटा है, आपको याद रखना है, ओके B, 1280, परदीप कुमार बिल्कुल सही है, रामराई मीना बिल्कुल सही है, कि पानी बरते हैं, ठीक है न, चले आगे next question की बात करें, यह ध्यान रखना है बेटा, आपको याद रखना मला है, गुरुतिव नेतांग कितना होता, आपका 1280, next बात करें, next question की ओर, देखें, यह question भी बेटा, देखो आपका पता चल जाएगा, जब यह questions पढ़ोगे, पर म मुक्रा और देते हूं थोड़ा English में Ohh, मैं कॉछन है आपको बता देता हूं इसके हिंदी क्या कहता है विच टाइप औशिच इज इर इन दा ।енный के स्टेर्य केस वाईरिंग स्टेर्य केस वाईरिंग है ठीक है क्या क्या है is ì जो को staircase wiring को बोलते हैं यह जो जीने की wiring क्या बोलते हैं इसे इंदी में जीने की wiring ठीक है ना staircase wiring जीने की wiring which type of switch is used in जीने की wiring where one lamp is controlled by more than two places कि एक lamp को आपको दो जगान से control करना है जीने की wiring जो cd में wiring करते हैं तो वहां पर आप कौन सा switch प्रियोग में लेते हैं कि उस switch से बेटा दो जगान से आप control कर सकते हो नीचे से अगर सीडियों में जा रहे हो तो बटन दबाओगी तो on ओजे उपर जाओ तो आप इस बटन दबाओ तो बलब आपका off हो जाए तो कौन सा switch यहां पर प्रियोग में लेते हैं questions यह भी आपका पूछ रखा है तो बेटा आप इसका answer बताएं switch में देखो क्या देर रखा है intermittent switch मतलो मद्य वर्ती switch intermittent switch का मतलो होता है मद्य स्विच बेल पुश बटन बैल कि एक बार बटन को दबाओ अलारम बजेगी वापी छोड़ दो बंद हो जाएगा यह करते हैं क्या pull out push button मतलो दबाओ तब तो काम करेगा छोड़ दो तब काम नहीं करेगा सिंगल वे स्विच काम करते हैं क्या तो बेट आपको बताना है option a आगया क्या बात है तो कौन सा करते हैं intermittent switch मतलो इसे मद्य वर्ती switch के नाम से जानते हैं बिल्कुल बेटा तो क्या होजेगा option a आपका मद्य वर्ती switch इंदी में लिगे लिए मिटा जिसको नहीं आ तो मद्य वर्ती switch okay intermittent switch two-way switch हाँ बाब बात एक ही है two-way switch ठीक है ना two-way switch intermittent switch चलें आगे next बात करते हैं बात एक है ठीक है ना next question की बात करें ये बेटा आपका सबसे अच्छा question है थोड़ा सा दिमाग लगा की question का जबाब देना है question की हिंदी सुलने question में क्या के रहे एन एंसुलेटिंग material कोई एक insulator मतलब कूच अलग कोई पदार्थ है material मतलब कोई पदार्थ है should have मतलब उसमें क्या होना चाहिए बाई एक आपका इंसुलेटिंग material में option पर depend करेगा low cost of high dielectric strength की उसमें low of high dielectric strength होनी चाहिए या high mechanical strength होनी चाहिए option b की बात करें low mechanical strength होनी चाहिए low dielectric strength होनी चाहिए high cost and high dielectric strength होनी चाहिए अगर आपने बेटा कभी एक चीज़ देखियोगी कि ये पोल होता है पोल के अगर अपने उपर लगाते हैं इंसुलेटर लगाते हैं अपन क्या मानते हैं कि बेटा इसमें mechanical power मतलव अच्छी होनी चाहिए तूटना नहीं चाहिए ना ये इंसुलेटर की बात कर रहे है ये इंसुलेटरी तो है जो पोर्सलीन का बनाए जाता है इंसुलेटर है तो बेटा ये तूटना नहीं चाहिए तो mechanical जो होती है आपके क्या बात करें high dielectric strength अच्छा ठीक है low cost of high dielectric strength इसके लाँ बोल रहा है high mechanical strength low mechanical strength high cost and high dielectric strength तो बताएं बेटा क्या होगा cost भी high होनी चीए क्या इसके या नहीं होनी चीए तो देखते हैं बेटा एक बार तो क्या के रहा है आपका ये low cost high dielectric strength low cost high dielectric strength होनी चीए low तो क्या होनी चीए cost होनी चीए उसके कम खर्चेवाला होना चीए और high dielectric उसकी strength होनी चीए और क्या होना चीए बेटा high mechanical strength भी उसकी होनी चीए ठीक है ना cost low होनी चीए और सब कुछ उसका high high होना चीए हो गया होगा तो चले आगे next question की और move करते हैं तो देखे बेटा आगे जो आपके पांचवा नंबर कोशिन आ रहा है जो बिल्कुल सिंपल कोशिन है आपका five number question देखे कि भारत में बिजली पर चालें की आवर्ती कितनी है बात करते हैं तो बिटा कितनी है सारे बच्चे जानते हैं फिप्टी हर्ज है यूएस से बगेरा की बात करते हैं कितनी हैं 60 हर्ज है चाइना की बात करो 60 हर्ज है ठीक है ना ना चलें आगे पाकिस्तान में कितनी है 50 अड़्स है ऐसा मत करते है न चालिस है तो बारत में कितनी है 50 हड्स ओके नेक्स्ट कोशण की बात करें तो option tick कलें 50 अड़्स आगे six number question के और बात करें ये question भी आपके देखो previous year paper में पूछा हुआ question है देखें बेटा अगर आपने properly मेरे वीडियो देखें तो देखें किसी electric booster के लिए किस परकार के generator का प्रियोग किया जाता है boost करना के बार transmission line में losses बढ़ने के करण आपकी voltage कम हो जाती है उसको बनाने के लिए आपका booster प्रियोग किया जाता है booster के रूप में बेटा एक generator काम में लिया जाता है ठीक है ना तो बेटा जो आपका line के series generator series में जोड़ते हैं तो बेटा वो कौन सा generator काम में लेते हैं आपको बताना है कौन सा आपको generator काम में लेते हैं, दुबारा questions है, series ओके, खेमचंद क्या बात है, पहला answer series, विशाल चौरसी आप बोल रहे हैं D, series, ओके ओके, तो कौन सा लेते हैं बेटा, बिल्कुल आपका वीडियो और, sorry, views और like में बहुत फरक है, लाइक जरूर करें, और वीडियो को ज़्यादा, share करते रहें, क्योंकि बेटा, बहुत कम बच्चे हैं, जो आपके live में चल रहे हैं, तो बिल्कुल बेटा, booster के रूम में कैसा यूज़ करना है, series generator option आपका D, right, दुबारा question आ रहे हैं बेटा, देखो, पहले भी पूछाओ, इन्होंने question previous इरके total paper question कर रहे हो ना, बेटा, मान के चलो कि आपके 30-40 question तो वो ही आजाएगे, जो आपने कर रखे होंगे, ठीक है ना, तो सारे paper करो बेटा, आगे next question है, आपका 7 number question, किसी battery को 40 ohm पर्तिरों से जोडा जाता है, कोई battery है यह battery मान लेते हैं यह लो, यह battery है, इसको कितने ohm से जोड़ दिया 40 ohm से जोड़ दिया यह लो बेटा, 40 ohm से जोड़ दिया क्या पूछ रहा है, जोडा जाता है यदि इसमे current एक फेलो होती है, इसमें current कितनी फरावे तो हो रही है एग तो बैटन ** का वॉल्टेज क्या होगा इसकी refugee का वॉल्टेज की बैटरी है काम्मेंट करें बैट काम your six करें ईंए राज कुमारो के वीडियो को जाज जाज शेर करतेरे रहेssa बहुत कम व्यूजर रहे यार और लाइक भी करते हैं लाइक में भी कमी है सारे बच्चों का सही कोशन है चले आगे नेक्स्ट कोशन की बात करें देखें नेक्स्ट कोशन सिंपल कोशन है ना बिल्कुल ही सिंपल आ रखे हैं ये कोशन भी आपके देखो बेटा पेपर में पूछ रखाए शायद ये मेरे आइडिया से ये पत्चिस तारीके इवनिंग स्ट का कोशन का ये ठीक है ना दिट्टो कोशन है वो उसमें भी आ रखा था देखो कोशन क्या के रहा है विच टाइप ओफ फाइर एक्स्टि यूजर इसका मतलब होता है बेटा अगनी शामक यंतर ठीक है ना एक्सटिटर मतलता है एक्जी अगनी शामक यंतर सोरी इस यूजड विद दा इलेक्ट्रिक फाइर कि इलेक्ट्रिक आग लगने के कारण जो शोर्ट सर्कृट से आग लगने के कारण है जो आपका अगनी शामक यंतर है वो कौन सा काम में लेते हैं मैंने बहुत बार बोला था बेटा रट लेना हैलोन बड़ा काम में लेते हैं कौन लेते हैं हैलोन वरग A में आता है यह हैलोन हो गया यह अपका हैलोन हुआ और जाग वाला हुआ ना तो यह आते हैं बेटा वरग A में ज्यादा यूज किया जाता आपका हैलोन बड़ा ज्य हेलोन ठिकन तो इसको तो याद गर लें कि हेलोन वाला आपको यूज मेवें लेना है अगर आपका क्या कर जाए शोड़ सरकिट के कारण इलेक्रिक Иकार अगर आग लगती है तो हेलोन वाला आपको दिंचामागी अंतिरकाम में लेना है ॉप्शिन ए चलें आगे next question की बात करें बेटा views बढ़ क्यों नहीं रहे हैं यार बिल्कूल 17 पर आके टिके पढ़े हो यार आगे कोई video share share करो यार आगे देखें next question ये भी देखो बेटा आपको लग रहा होगा कहीं प्रेपर में पढ़ा नहीं पढ़ा आपने ल्यूमेन परतीव वाट किसकी इकाई है ल्यूमेन परतीव वाट आपको दिमाग में आ रहा होगा कि कोई efficiency के अगर मैं बात करूँ दक्स्ता के अगर मैं बात करूँ तो बेटा formula क्या होता दक्स्ता का output अगर मैं एक बलब की बात कर लेता हूं बेटा देखो यह बलब है अगर मैं इसको supply देता हूं क्या देता हूं मैं यहां पर इसको supply देता हूं supply दे दी supply दोगे तो बेटा output upon input यह हमेशा पावर होती है जो पावर में लेते है डाटा किस में लेते हैं आपका efficiency में पावर में लेते हैं लेते यह नहीं लेते हैं तो दक्स्ता निकालनी है अपने को तो दक्स्ता निकालनी है आउट्पुट एक लेंप है लेंप में electrical supply द यहाँ तो रहाओ तो उल्हेक्ट्रिकल पावर क्यूनिट क्या होती आपकी वठ तो इनपूट में क्या दिया पने वाट और प्रपुट में अपने को क्या मिलेगी रोश्णी रोश्णी मिलेगी मतलो luminous flux मिलेगा और luminous flux की क्या होती है Lumen क्या होती है Lumen तो क्या होगे बैटा लूमेन परती वाट किसकी काई होगी दगस्ता की ओके तो देखे बेटा लाइट फ्लक्स की अरे देखा रहो लाइट फ्लक्स की यूनिट क्या होगी लूमेन होती है गलत है यह जो बच्चा को है कौन के रहे है मुकेश कुमार बोल रहा है नाइन का ए अच्छा नाइन लूमेन फ्लक्स की कही होती है लूमेन होती है याद रखना लूमेन होती है और डस्ता ब knee-all Lumen efficiency की क्या बात कर रहे हो brightness क्या ओर ये कहां को रचान यार में कि बेलकुल वर यह है क्या कर रहा है post बिल्कुल बैटा यह जो तीवर का राएंतवत्य चाहती यह ना इसकी हिंदी सुन लें क्या होती है इसको थीवर करती वरती और पीको बैटा क्या कहा जाता है luminous efficiency क्या बोला जाता है इसको luminous efficiency बी ओप्षिन है बेटा luminous efficiency कर ले ना इसको और technical team बेटा typing master ने थोड़ी सी गलती कर दी इसके bracket में लिखा गया था paper में आ रखा है क्या लिखा था उसमें luminous efficiency लिखा रखा था ठीक है ना तो बेटा वो सही होता आपके पढ़ने में mistake हो रही है बी ओप्षिन है luminous efficiency बोलते हैं इसको तिवर कार्यंत्य बत्ती को ठीक है ना याद कर लें तो किस की काई हो जाएगी luminous दक्सता ओके चलें आगे next बात करें बी ओप्षिन हो जाएगा बेटा बी next बात करें next देखें देखें आगे वाला question बेटा solve करो आगे वाला question में क्या बोल रहा है आगे वाला question देखो क्या के रहा है ए वी ओ ए वी ओ मिटर माप सकता है नाम से पता चल रहा है ए वी ओ देखो ए से एंपियर वी से वोल्ट ओ से ओम क्या माप सकता है इन तिन नों कोई माप सकता है option में डूण दो लो बेटा क्या एंपियर वोल्ट और ओम ए मतलब एंपियर वी मतलब वोल्ट ओ मतलब ओम तो तिन नों को माप सकता है आई वी आर को अब तो समझ में आजएगा तो यहां पर देखें बेटा current बिल्कुल current को माप सकता है voltage को EMF केते हैं electro motive force को हाना या voltage को ओके और यह मग और परतिरोध बिल्कुल और option A ही राइट है कि पढ़ने की जुरुती नहीं है अच्छा कोशन था लोकेस को माप बोल रहें बी अब बी भी देखता हूं बेटा current power और परतिरोध अच्छा वी से क्या दिनोड होता है power होती है क्या voltage नहीं होती क्या हाँ 10 का B ओके बिल्कुल बोपेंदर कुमार पाल 10 का B क्या बात है current power और परतिरोध अरे बेटा current power परतिरोध कैसे कह सकते हो इधर देखो यह A4 होता है apple नहीं ampere V4 electrical में volt O4 ohm तो क्या मापेगा इन तिन नों कोई तो मापेगा यार ठीक है चले आगे next question की बात करें यह बेटा जिसके comment दिख जाते हैं उसका नाम ले ले तो यार बच्चे तो सारे comment कर रहे है ठीक है ऐसा मस हो चना किसरा हमारा नाम नूम नहीं आ रहा क्या बात है चले आगे next question की बात करें यह वापिस आपका एक short form orarchy है यह तो question आ भी रखा है OCB की full form देखो OCB oil circuit breaker हो गया oil circuit breaker over load circuit breaker नहीं होता कभी भी off load circuit breaker नहीं होता oil circuit breaker जरूर होता है option आपका C हाँ power watt एक second कुछ देख लेता हूँ ओके बेटा हो गया होगा next question पर देखे मैं comment देख लेता हूँ साथ में आप आगी तिदेर में next question को करने की कोशिस करें power को नहीं मापता है विशाल चोरशे बिल्कुल बेटा उसमें देखो ovp लिगर का है ना तो p तो power watt w दिया होता तो क्या पता watt माप लेता वैसे अपन power निकाल जरूर सकते हैं उन तिन्नों से अगर माप रहना तो power निकाल जरूर सकते हैं पर बेटा वो actual में आपकी तीन quantity ही major करेगा किता अच्छा questions है which type of मतलब कौन सा type का diode is used in voltage regulator है कि कौन सा diode आपका voltage regulator की तरह काम करता है देखो ये question भी अपना repeat है पहले paper में आया हुआ question है ये ठीक है ना इस paper में नहीं आया हुआ है यहां तो start किया इसको पहले भी आरका है तो कौन सा होता है बेटा comment करें कितने बच्चों ने comment के इसको इसका देखो बेटा जिसमें मैं time पता है किसमें लगा रहा हूँ जो questions आपके आज चुका है ना उसमें मैं time क्यों लगाता हूँ कि बच्चे आप कितना जानते हो कितना answer कर रहे हो बारविंग का ए जीनर डायोड बिल्कुल बेटा अमित कुमार मोर्या पपु कास्वा तो बेटा याद रखें देखो तब ही मैं बोल रहा था कि शुरू में जब बेटा मैंने यूपी पीसल के paper solve करोने स्टार्ट के थे ना तब मैंने आप से एक चीज पूछी थी कि बेटा आपके paper कितने questions सही हुए है तो आप बोल रहे थे यह data आ रहा था किसी बच्चे का सर हमारे question 20 सही हो रहे है हमारे 25 सही हो रहे है ना कुछ बच्चे बोल रहे थे 40 हो रहे है 45 हो रहे है तो बेटा आज जो 20 वाले questions solve करने वाले थे आज मैं उन्से यह पूछूं कि बेटा अभी तुम्हें पेपर में कोशन आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं क्योंकि बेटा जितने ज़्यादा पेपर करोगे वह कोशन तो बेटा देखो थोड़े असा गुमा फिरा के कोशन दुबारा बन जाता है तो बेटा यहां पर बेटेज रेगुलेटरी क्तरे काम कौन करता आपका जीनर डायोड और सिंपल डायोड के अगर मैं बात करूँ तो बेटा वो एज रेक्टीफायर काम करता है ठीक है ना तो यहां पर आया सुन टिक कर लें जीनर डायोड ओप्शिन ए अब आपन चले जिनर डायोड उजए किसी डिसी जनेटर का EMF समीकरण क्या है बहुत सिंपल कोशिन है EMF समीकरण पूछ रहा है जनेटर की मोटर की भी बात करें बेक EMF समीकरण दोनों की एक जैसी होती है ठीक है ना बैसे याद कर लेना फाई जेड एन पी अपोन सिक्स्टी ए क्या होती है फाई जड एन पी अपोन सिक्स्टी ए अगर बैटा कई बार वो भर्मित करने के लिए आपको लेफ वैंडिंग की बोल देगा कि लेफ वैंडिंग के लिए किसके लिए लेप winding के लिए बोल दे के देखी जनरेटर में EMF equation क्या होगी तो बेटा लेप winding में याद रख लेना जो ये A है न समांतर पदों की संख्या ये पोलों की संख्या के बराबर हो जाता है तो यहां पर ये A से क्या करेगा P कट जाएगा लेप के लिए और equation मन जाएगी 5ZN upon 60 ओके और web के लिए बोल देना किसके लिए web winding के लिए और web winding में जो A होता है समांतर पदों की संख्या होती है वो दो होती है तो यहां पर इसको A की value दो put कर देंगी तो कितना equation आजएगी EB equal 5ZNP upon 120 यह दोनों चीजें ध्यान में रख लें बेटा क्योंकि आगे वाला question ऐसा आ सकता है बिल्कुल B option है बिल्कुल बेटा right answer B ठीक है ना चलें क्या बात है आगे देखें question आगे ग्योर move करें simple question था सारे बच्चों को आता था यह question तो पर बेटा इसमें ध्यान रखना लेप वेप का भी लोचा कर देता है next question देखें अब देखें बेटा SF6 circuit breaker का question है हाना और simple question है SF6 circuit breaker है ना high voltage के लिए यूज किया जाता है SF6 circuit breaker आपका CB मतलो circuit breaker है high voltage के लिए यूज करेंगे high voltage option में डूण डलो बेटा सबसे ज़्यादा जो high voltage होगी उसको टिक कर लो तो high voltage के लिए सबसे ज़्यादा high voltage कौन सी है 11 kv, 22 kv ओके देखते हैं 1 kv से 33 kv 36 kv से 760 kv और अधिक्तम transmission line 760 kv की तो है तो option वैसे क्या होने वाले आपका C right सबसे बड़ी line यह है इसी में तो यूज करेंगे ना चले आगे next question की बात करें बेटा अच्छा question था option कर लिया होगा अपने C Sf6 circuit breaker के काफी बार question आरखेर बेटा voltage पूसता है अलग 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 देता है निचे option अपको ध्यान रखना हाई voltage के लिए यूज करना है ओके हाँ बिलकुल C option right है next question की बात करें वी वी एफ अच्छा है फुल फोरॉम पड़ी पुछिए यार इसने वी कितने वी है यहाँ तीन वी है वी एफ देखें क्या किया रहा है वी से होता है बेटा variable वी से होता है voltage वाप इस वी से बढ़ाएं तो क्या बनता है आपका variable और एफ से होता है अपना frequency आवरती तो क्या होजएगा बेटा variable voltage और variable frequency परिवरतन सेल voltage और परिवरतन सेल frequency वी वी एफ होता है तो option में टिक करें बेटा ऐसा कहा मिलेगा आपको पहला option देख ले है variable voltage variable voltage, variable frequency induction motor drive बिलकुल बेटा induction motor drive में यूज़ करते हैं वी वी एफ तो option आपका ए ही right है यही मिल रहा है induction motor drive में यूज़ करते हैं variable frequency और variable आपका voltage चलें आगे next question की बात करें देखें बेटा next question 17 number question पे चलते हैं okay मतलब 16 number questions आपका miss हो गया कोई दिक्कत नहीं है बेटा आपका कल कर लेंगे 16 number question को ठीक है न technical team से कोई छूट गया होगा बेटा questions हो जाते है missing गलतियां हो जाती है कोई दिक्कत नहीं है एक ऐसा transformer जिसमें कोई हानी नहीं होती है एसा कौण सा ट्राnsफोर्मर सो जिसमें कोई हानी नहीं होती है भगवान की देन से ऐसा कोई ट्रांसफोर्मर बना यान नहीं है जिसमें कोई हानी नहीं होती है losses नहीं होता है मान के चलते हैं आपन बेटा समझने के लिए ideal transformer कौण सा ideal transformer address आद्रस प्रणामित्तर, क्या बोलते हैं, आद्रस प्रणामित्तर या ट्रांसफोर्मर, ठीक है न, हो गया, तो option बेटा, आद्रस ट्रांसफोर्मर में ही नहीं होगा, option अपका D, next question की बात करें, इनके तो answer देखने की जुरत नहीं है, मेरे साथ जुडने वाले बच्चे सारे answer करेंगे, अगे चलते हैं, देखें, एक ऐसी circuit में form factor का मान होता है, एक ऐसी circuit में sin total wave की बात करें, देखें, sin wave की अगर मैं बात करता हूँ, तो देख तरें बेटा, sin wave की मैं बात करता हूँ, sin wave ऐसे चलती है, form factor का formula आपका ये क्यों होता है, form factor, क्या होता है, अगर मैं voltage की respect मैंनू तो VRMS upon voltage का आप average value ले ले लिया, तो बेटा, आपकी sin wave की जो आरमस value होती है, उसका formula आपका क्या होता है, V maximum upon root 2, average value का formula क्या होता है, sin wave में आपका, 2 V maximum upon pi, V maximum, ये maximum cancel, ये pi उपर कूद के चला गया, तो कितना आपका, pi y 2 root 2, answer आजएगा, 1.11, डार डिया दिरखना था, इसका ठेकाना, यूनिट थो होती नहीं है, voltage, voltage आपके cancel होजएगे, क्रंड के respect मेंने को लो, तो ये आपका answer ये आने वाड़ा है, आ गया होगा answer, विल्कुल 1.11, ओके, ओके, C, ये क्या answer, ओके, C, हाँ, बिल्कुल right बेटा, C answer, चलें आगे, next question की बात करें, अगर हाप वेब का पुच्छे तो बेटा ध्यान रखना है, next question साब करो, साथ में बेटा मेरी एक बात सुन ले, हाप वेब का पुच्छे तो एक पंट सताओं निकल के आता है, निकाल के देख लिए ना, ठीक है न, same formula रहेगा आपका इसका, चलें आगे, question देखें, किसी विदुत बलब का filament किसका बना होता है, हर बंदा जानता है, tungsten का बना होता है, यार, almost जो है, tungsten का बना होगा, ठीक है न, तो देखें, याद रखें, फिलामेंट जो है न, फिलामेंट है, अगर आपके पास option में मिले, tungsten, तो तो करना tungsten, नहीं मिलता tungsten, कई बार आ जाता है, carbon, तो carbon पी टिक करना, carbon का filament भी होता है, ठीक है न, आपने एक लेंप पड़ते हैं, चलें, तो यहाँ पर क्या है, option में tungsten है न, है क्या, एक सेकिन, आँ tungsten है न यार, तो tungsten पी टिक करेंगे, पहले तो वरियता इसी को देंगे, option D है न, बिल्कुल, अगर नहीं होता है, तो carbon पी टिक करना, ठीक है न, चलेंगे next question, लैंप में पड़ाए वे हैं, यह मैंने परदिप्ति के morning में class चलती है वेटा, वो भी अट्रेंड किया करो, winding, wiring चल रही है वाँ, ठीक है न, style चुम्बक बनाने के लिए, किस के, के लिए उप्योगी सामगिरी है, अच्छा question है, कि वेज़ुत चुम्बक बनाना है, स्टाइल चुम्बक, permanent magnet बनाना है अपने को, तो अपन कौन सा लेंगे, तो बिटा, कारवन इसपात लेते हैं, कोबाल्ट लेते हैं, निकल लेते हैं, नरम लोहा लेते हैं, बताओ कौन सा लेते हैं, अगर आपने motor वगेरा पड़ी है, इस पात का मतलब होता है, steel, तो ज़्यादा जो बेटा, अपने यूज में लेते हैं, बिल्कुल, बिल्कुल, क्या बात है, व्यूज और like में फरक है, व्यूज भी बहुत कम है, पपू बोल रें, अगलिश को देखके, पर्दीब कमार बोल रहें है, इह ना, और बोल रहें D, कोई बोल रहें E, कोई बोल रहें D, सपेंस में दिक्ट तो यहीं आ रही है, कि A टिक करके हैं, कि D टिक करके हैं, मैं समझाता हूं, सुने एक बार, ठीक है ना, बेटा बात तो आपकी भी सही है कि पर्मानेट मेगनेट बनना है तो नरम लोगा भी कामे लेते हैं कारबन इस बात भी कामे लेते हैं कारबन इस पात का मतलब जानते हो क्या कि बेटा जब आप क्या कर रहे हो जो यह जितने भी मोटर पगेर आपन बनाते हैं, इसकी कोर बनाते हैं, सिलिकोन स्टील की बनाते हैं, वो इस पाथ का मतलब स्टील है, उसमें कार्बन या सिलिकोन की मात्रा डाली जाती है, उसमें सिलिकोन या मात्रा आपकी डाली जाती है अरे कुछ के रहें भी कोबाल्ट है ऐसे तो बेटा देखो एक चीज़ा सारों से बना सकते हैं अपन एल्मुनियम निकल कोबाल्ट आता है ना तो बेटा जो अपन ज्यादा तर जो आपकी कोर यूज की जाती है वो की जाती है किसकी सिलिकॉन स्टील की या तो उसमें में पना कॉंधे ना है और एक बार क्या की के वह चुंबग बंजाए तो बेटा काफी टाइम तक रहे या फिर अपन भी हईच वक्कर की बात करें तो बीयाच वक्कर बेटा इन में सारों मैं से भी हवकर के एकर हमा बात करूं तब भी ह집कर जो है वह सबसे ज्यादा जो प्रवगेरा जितनी भी ट्रांस्पोर्मर है इसमें सिलिकोन स्टील यूज मिलेते हैं या फिर सिलिकोन के जिगापन थोड़ा कारबन मिक्स कर लेते हैं नरम लोहा भी होता है राइट एंसर मानता हूं पर बेटा इनमें अगर कंपेरिजन करें गोए तो आपका कारबन कारब थोड़ा सा समझे लें इसको कि इसको बी एज करब से देखे न तो बेटा आपका ए राइट एंसर वैसे बेटा तो आपका सही है डी बी एंसर सही है ठीक है ना दोनों में कंपेरिजन करना जुरूरी था चलें आगे नेक्स्ट कोशन की बात करें किसी परत्यावर्ती तो आपको एक्साइटेशन करना है तो कौनसे जनेटर का काम मिलेते हैं तो ऐसे जनेटर का काम मिलेते हैं जिसका वल्टेज एक नियत रेता है वल्टेज एक क्या रहे नियत रहे तो बेटा उसको नियत वल्टेज किसका रहेता आपका शंट जनेटर का और ध्यान रखना बुष्टर की बात कर ले किसकी बुष्टर की तो याद राखना स्यीरिज जनेटर यह दुनों अच्छे कोशिन है है आलटरेनेटर के एक्साइटषटन के लिए शंटर जनेटर और बुष्टर के लिए आपका सीरीज जनेटर तो बेटा यहाँ पर कौोन सा जन्ट रियोज करेंगे अगर अपने पास ओपशन में मिलता है तो देखते हैं एक बार ओपशन में है क्या सन्ट जन्रेटर पहले तो ओखे बिलकूल बेटा ओपशन C है सन्ट जन्रेटर चलें आगे next question की बात करें 22 number question की देखें तारों के विदुत रोधी पर्तिरोध को मापने के लिए प्रियूप तूप करण है तारों का जो आप अपने पास एक तार लेते हैं इसके उपर अपने पास इंसूलेटर माटेरियल लगाते हैं ना पीवीसी वगेरा का लगा देते हैं ताकि अपने को करेंट ना लगे अब इसका रेजिस्टेंस में अपना है इसका अपने को क्या करना है रेजिस्टेंस मेजर करना है क्या करना रेजिस्टेंस मेजर करना है तो क्या करेंगे अपन तो बेटा इसका रेजिस्टेंस काफी मान के चले अपने मेगा मोम होगा किसमें मेगा मोम होगा इसलिए क्या लेगे मेगा म से बढ़ा आपका मेगर जो सारे बच्चों ने कर दिया होगा तो मेगर ठीक है ना option आपका A यह ना मेगर तो यहां पर option ठीकर यह चले हांगे next question काफी अच्छा कोशन है किसी इलेक्ट्रोन को एक सेकिंड क्या के रहा है 23 नमबर हां किसी इलेक्ट्रोन पर प्रवाह होता है इलेक्ट्रोन पर परवाय होता है अच्छा नीचे चार्ज दे रहता है कितना चार्ज परवाय होता है एक इलेक्ट्रोन पर तो आपको याद रखने एक इलेक्ट्रोन पर कितना होता है डाटा रटने वाला था माइनस 1.6 से इंटो 10 गेप पावर माइनस 19 कुलाम देख लो बेटा का मिल रहा है तो 1.62 अज तो पॉजिटीव का है तो हाँ इसको पूरा लिखे हो तो 0.2 भी होता है ठीक है ना तो माइनस इलेक्ट्रों पर मैसा माइनस चार्ज होता है तो आपका क्या हो जेगा सी क्योंकि बेटा ओर तो आपके 1.6 वाला कोई डाटा मैची नहीं कर रहा है नीचे वाला कर रहा है पर वो पोजिटी में आ रहा है एक एक सेकेंड एक अच्छे चा पहले वाले किया क्या कोशन आठीक है बेटा 23 वह आप 22 के एंसर दे रहे थी ओके बेटा चले आगे नेक्स्ट कोशन की बात कर पेटा मैंने करवाया था अल्टरनेटर को चला चलाया था शाहिद ना आज अपने पास ट्रांसफोर्मर को पहलल में चला रहा है तो क्या होना चीज़िए आपके पास पेज सिक्वेंस देखो बेटा याद गरो यारी सकोशन को तो देखो सहरों में क्या होता है सिंपल और क्या क्या हो सकता है फेज सिक्वेंस आपका आवर्ति समान होना चाहिए वोल्टेज फेज सिक्वेंस समान होना चाहिए यही होना चाहिए ना तो देखे बेटा अब ऑप्शन एक के रहा है गती और भार ब्राबर होना चाहिए यह कोई जुरूरी नहीं है गती और भार स्पीड तो होती नहीं विचरी गती उतेजन वोल्टेज समान होना चाहिए अक्षाइटेशन तो करते ही नहीं वैसे भी आवर्ती वोल्टेज और एक सेकिंड बेटा दो ट्रांसफर्मर के तुल्या का लिता के लिए निमन में से कौन से परमुक शर्त है करते हैं कि देखा नहीं बेटा के तुल्या का लिता निमन में से कौन से परमुक शर्त है है यह भी पैलेड की बात कर रहे है ठीक है ना ओके तो बेटा क्या हो जեղेगा आवर्ती समान होने चीए आपका फेस स्रीक्वेंस होना चीए और अनुकरम समान होना चीए ना आपका सी राइट है देखा नहीं बेटा कोशन पूरा पढ़ा लिया अगरो यार जैसे मैंने कोशन पूरा नहीं पढ़ा और कॉंफिडेंस था कि हाँ प्रोपरली कोशन यह पुशा को कि दो ट्रांस्पोर्मर है तो पहले भी चला रहा होगा चलें आगे नेक्स्ट कोशन की बात करें देखें काफी अच्छा कोशन है सताय पर वहाय नलिका वाली वायरिंग में वायरिंग के मामले में दो सडलों के बीच में अधिक्तम दूरी कम से कम होनी चाहिए जो बेटा आप कंड्यूट वायरिंग यूज करते हो ना कंड्यूट वायरिंग उनमें आप सडल जया संदल करते हो तो वह कितनी दूरी पर कम से कम सडल आपकी होनी चाहिए आपको बतानी है जैसे आप ये कंड्यूट यूज कर रहे हो इसमें जो सडल लगा रहे हो मैंने मानना कि यहां पर अपने एक सडल लगाई है तो दूसरी जो सडल लगा रहे हो उनके बीच में कम से कम दूरी कितनी हो नीची 60 cm होनी चाहिए ठीक है ना तो option देख लें मिटा 60 cm option आपका B option चलें आगे next question की बात करें नेक्स्ट कोशन देखें बीटा DC generator के लिए DC DC generator के किस सिधान पर काम करता है तो फेराडे का नाम आगे बीटा ठीक है ना फेराडे के बगए तो दुनिया हिलती नहीं है ना electrical हिलती नहीं है दुनिया तो क्या तो बीटा क्या आगे फेराडे की विदो चुमके प्रेनसी दान पर काम करेगा सारे बच्चे जानते हैं यह तो अपने electrical का दादा है यार चलें आगे next question की बात करें निमन में से कौन सा सबसेल कुशल और बड़ी उपयोगी अमंदन dumping पर ना ली है dumping का मतलव सुन लेना बेटा पहले तो कि आपका ये तो होता है अगर मैं dumping की बात करूँ मापनी अंतर में तो बेटा ये होता आपका scale, scale पे आपकी लगी होती है एक needle, needle मतलव आपकी sui, ये sui लगी हुई है ये sui पर बेटा इधर इधर जो टोरक लगेगा यहां 0R यहां मानना बेटा कुछ भी आपका डाटा है 5 ampere current, ammeter मानों कुछ भी बानो ना इधर जो टोरक आपका लगेगा वो लगेगा deflection टोरक और इधर लगेगा आपका controlling टोरक लगेगा इसको अगर हिलता रहेगा तो इसको क्या करना है अपने को control करना इसे बोलते है damping टोरक डेमपिंग टोरक जो आपका है वो तीन प्रकार से यूज़ करेगा देमपिंग टोरक का मतलब क्या क्यों करते हैं क्योंकि पोइंटर आपका स्तिर हो जाए इसकी तीन मेथड है एक होता है बेटा वाईयू गर्षण एक होता है दरव गर्षण और एक होता है AD और सबसे बेटर जो होता है AD करेंट डेंटिंग ठीक है ना तो option में बेटा देखें AD करेंट डेंपिंग option में AD करेंट डेंपिंग ओके विशाल चौरसिया दिल्कूल बेटा एडी करन सबसे अच्छा है तो भमार तारा प्रनाली ओप्षिन डी राइट है डी दे रहे हैं सारे बच्चे सी 27 का सी स्प्रिंग नियंत्रन स्प्रिंग जो है ना कंट्रोलिंग तोरक के यूज किया जाता है यह जो कंट्रोलिंग तोरक के लिए यूज किया जाता है या स्प्रिंग कंट्रोलिंग या ग्रेविटी कंट्रोलिंग ठीक है ना कंट्रोलिंग तोरक के लिए यूज किया जाता है दो मेतड होते हैं एक तो स्प्रिंग से कंट्रोल कर लो या gravity से control कर लो बात कर रहा है इस pointer के हिलने वाले से ठीक ना बंद करना है तो कौनजे method होंगे यह तीन होंगे जिसे damping बोलते हैं ना चलें next question की बात करें आगे आगे देखें वेटा परकास विरस्ता के उपकरण वाले terminal बनाने के लिए किस सामगरी का प्रियोग किया जाता है स्विच सोकेट आधी में अच्छा स्विच सोकेट में प्रकास विरस्ता उपकरण वाले terminal वाले terminal बनाने के लिए किस दात्यों का अपन प्रियोग करेंगे आप्शन में देखें पितल सोना प्लेटिनम अखिल का स्वा अंकित क्या बोल रहे बटा चले आगे next हम लिकुल ए next question की बात करें बटा 29 नमबर question की 29 नमबर question देखें देखें बटा ये questions बहुत बार repeat हो रखें ऐसे questions देखो आपकी DC motor के बारे में question पुछा हुआ इसा है transformer में questions ये डीटो पुछा हुआ है generator में questions पुछा हुआ है वापी generator में question आ गया कि अधिक्तम दख्सता के लिए क्या शर्त होनी चाहिए तो अधिक्तम दख्सता के लिए बेटा transformer में ये questions आ रखें कि क्तम rabbits लिया ट्रांसफर में क्या शर्टहोनी चाहिए जानते हैं हैं अपन कि तांबर हानिया तांबर मतलो नहीं परू पर हानिया बराबर क्या हो जाएं witnesses कि से बढल व्य स़स तो काफी अच्छा कोशन है परिवर्तित सांधिया ऐसं यॉपर बेटा इसमें आमका परिवर्त परिवर्तन आनिया एक सेकंड जो आपकी बेटा तंप रानिया है ना यह बेटा लोड के साथ परिवर्तन होती रहती है तो इसे बोलते हैं परिवर्तन आनिया यह थोड़ा नोट कर लें जिस बच्छी को पता निया यह थे परिवर्तन हानिया यह बेटा बदलती नहीं लोड बराबर करना यार परिवर्तत आनिया तंबर आनिया से ज्यादा हो और बराबर करना है परिवर्तत आनिया स्तिर आनिया के बराबर हो बिल्कुल बिटा बराबर हो निची ऑप्षिन दी चलें आगे नेक्स्ट बिल्कुल सही है ये question बहुत बार आरआραक है पेटा बेस गुमा देता है कभी transformer के रिलेट करके पूछ लेता है motor से रिलेट करके पूछ लेता है generator से रिलेट करके पूछ लेता है देखें कि किसे power transformer tapping switch जोड़ा जाता है tapping मैं सा secondary winding से आएईगी tapping मैं सा आपकी secondary winding से आएगी यह याद रख ले ना tapping मैसा secondary winding से नीचे कर लिए लिए देते हूं बेटा tapping मैसा secondary winding से निका लेगे blend ht, lt, कुछ भी हो आपका ठीक है न चले आगे तो secondary winding option आपका a next question की बात करें यह कुछ question तो fix है बेटा ना जिनको आपको ध्यान में रखना है tapping मैसा secondary winding से कैसा भी कोशन आजे चले आगे next question की बात करें कतिस नंबर कोशन की numerical कोशन अपने पास किसी विदूत परिपत में 50 हों वाला परतिरोध, ओके किसी विदूत परिपत है जिसमें R की value अपने पास कितने देर की है 50 हों देर की है परतिरोध में voltage देर का है बेटा कितना 200 voltage देर का है मैं सम्मन्दित है उस परिपत में परवाइत होने वाली धारा कामान ग्याद करें यार कितना simple question दे दिया और लगा तो बेटा क्या हो जाएगा आपका और लो क्या कोडिंग क्या आई निकाला ना आई एककोल क्या हो जाएगा विकी वेल्यू पचास बराबर चार एंपियर एंस्वर है क्या यह यह option हो रहे है चलें आगे next question देखें कोशिन क्या किया रहे है किसी AC सरकीट में परतिक्रिया कारीख सकती reactive power अच्छा अच्छा reactive power द्वारा दिया जाता है reactive power का formula पोच रहे पावर अपने पास AC में तीन परकार की power होती है ओके और DC में तीन परकार के formula होती है तो बेटा देखो मैं बात करता हूँ कि AC में जो power होती है AC में power तीन प्रकार की होती है तीनों के formula याद कर लेना तीनों की unit याद कर लेना 100% कोशिन आएगा आपकी वार ठीक है ना तो पहली बात करता हूँ बेटा मैं real power real power सुनते रहे ना real power इसे ही बेटा दूसरा नाम होता है Average Power इसी कोई अपन True Power के नाम से भी जानते है True Power सत्य पावर इसी को अपन Registive Power के नाम से जानते है Registive Registive Power यह नाम एक ही है किसके real power के नाम है अगर आपको इसकी unit formula पुछे या दिखाना हो इसको तो इसको P के दुआरा दिखाते हैं formula होता है V I cos phi अब इसने बंदे ने बोला है इससे तो पूछा नहीं है इसने पूछा reactive power reactive power परती किरिया कारक सकती बोलते हैं बेटाई से ना reactive power इसे अपने cube के दुआरा दिखाते हैं इसका formula होता है इसकी यूनिट और लिख लें इदर दिखाई नहीं दे रहा एक सेकंड बेटा देख लें एक बार देख लें कि आपको देखो रियल पावर पुछे एवरेज पावर पुछे रिजिस्टी पावर पुछे यह एक ही बात है इसका भी मुनिट होती हैं आपकी क्या क्या होती है इसकी यूंट होता है कैसे यूनिट होती है जिसकी यूनिट होती है होती है बेटा आपके एप्रेंट पावर अभासी शक्ति एप रेंट पावर और एप्रेंट पावर को बेटा अपन एस के दुवारा दिखाते हैं यह फोर्मुला होता है वी आई का कॉंजुगेट ठीक है ना यूनिट होती है वोल्ट एंपियर यह तोड़ा ध्यान में रख से लेता है बेटा स्क्रीन शोट लेलो पहले फिर मैं कोशन द्वार दिखा दूँ आपको ले लिया अब कोशन देखें अब एंस्टर करें इसका अब देखता हूं कितने बच्छे एंस्टर कर रहें कर दिया हुआ इसका हाँ बिलकुल बिलकुल बोड के साइड अच्छा बोड के साइड अच्छा ठीक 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 बेटा ठीकर बेटा स्क्रीन शोट ले लिया ऑगे अब चलते हैं अपन आगे अब आपर एंस्टर भी देधिया हुगगा इसका क्या एंस्वर आने बढ़ा है विए सायन पर एंस्वर डी हो जाएगा बिल्कुल 32 का डी राइट एंस्वर ठीक है बटा प्रदीप कुमार ओके ओके बेटा सही है सही है यार तुम आना इस स्क्रीन शोट ले लो ठीक है ना कुछ किना एले लोय मातर सुर्ण ऐंस्वर एंस्वर अचट अनिया एकर है किलो मोड़ होबर अनर्जी मेट्र होता है किलो वॉल्ट हर काट mapped कर रहा है अनन अठ्ट किलो वॉल्ट ही होता है कि औयूट हो और रेपीट होगा है नौन नोमबर 2016 में पेपर में सेम कुछन है डिफलेक्शन आता है क्या कभी नहीं आता सुई होती है क्या नहीं होती अक्सर चलते हैं न इंडिकेटिंग टाइप इंडिकेटिंग टाइप थोड़ना होता है कि बेटा सुई से दिखा दिया साब पांच इंट्रोगेटिंग टाइप होता है हिंदि में बोलें पेट ईंदी मिलिए स माकलन ताइप ठीकना इंट्रोगेटिंग बोलते हैं समाकलन टाइप ओके नेक्स्ट कोशन की बात करें ये कोशन जो लड़ियां होती है, प्रकास वे इस था होती है, इन को बЕटा क्या करना है, आप यूँ हो साथ है, कभी यह जले, कभी यह जले, और यह जले, अलग-अलग प्रकार से जलनी चाहिए, और अलग-अलग अलग आपने लगा रखी हो, यह नौ तो क्या करते हैं, यह आप पर ना दातू के ना कॉंटेक्ट लगे होते हैं ऐसे क्या लगे होते हैं तो जलेगी जम तच नहीं होगी तब आपकान नहीं जलेगी तो इसका काम कामपर करते हैं सज्जावटी लडियां जो अपर सज्जावटी डेकोरेशन करते हैं वहाँ पर इसका यूज किया जाता है ओके चले आगे तो बेटा सज्जावटी लडियों में आपका डी नेक्स्ट कोशन की बात करें नेक्स्ट कोशन देखें आपका 35 नंबर कोशन किसी ट्रांसफोर्मर में सफशन ब्रीथर का प्रियोग किया जाता है किसके लिए बृत्र का प्रियूक किया जाता है बृत्र होता है बेटा आपका ये ट्रांस्फोर्मर होता है यहां पर आपका एक बृत्र मैंने यहां पर जोड़ दे वैसे बृत्र यहां नहीं होता बृत्र लगा होता है जस्ट यहां पर आपका ब्रीथर लगा होता है, जिसमें आप क्या बरते हो, सीलिका जेल बरते हो, क्या बरते हो, सीलिका जेल, बरते हो, चाइना में ज़्यादा होती है, सीलिका जेल पता है ना, सीलिका जेल बरते हैं, तो यहां पर बेटा क्या करते है, आपका एक छेद होता है, जो क्या करत बेटा मौस्चुर को शोक के बेटा हवा को ट्रांस्पर्मर के अंदर जाने देता है ड्राइ एर को किसको ड्राइ एर को जाने देता है ना जानते हो यह चीजें तो बता हवा से नमी खींचने का बिल्कुल बेटा हवा से नमी खींचने का ड्राइ एर को ट्रांस्पर्मर में अंदर जाने काई काम करता है तो option होगे आपका A next question की बात करें ये question चले हाँ बिल्कूल बेटा next question की बात करें अगर आपको पता हो तो बेटा ये question बेपने देखा देखा लग रहा है कि ऐसा question आ रहा है निमन में से कौन कम खराब वाला motor है अच्छा रख रखा सोरी कम रख रखाव वाला आपका कौन सा motor है तो बेटा कम रख रखाव वाली motor होती है आपकी induction motor कौन सी होती है induction motor ठीक है ना तो induction motor option टिक करें बेटा यहां पर आप इसका next question की बात करें next question की बात करें देखें बेटा next question क्या के रहा है परतिरोध शम्ता SI unit होती है अरे resistance की unit पूछ रहा है resistance की unit क्या होती है ओम क्या होती है आपकी सारे बच्चे जानते हैं ना option D next question की बात करें बेटा देखो ये कितने simple question दे रहा है यार पूछ रहा है कि clip on meter कौन सा होता है clip on clip on meter कौन सा होता है बेटा city को बोलते है city मतलब आपका current transformer को बोला जाता है तो देखें current transform three phase transformer को current transformer बेटा current transformer बोला जाता है option आपका D next बात करें नेक्स्ट कोशन बेटा मैं चाहता हूँ काफी अच्छा कोशन से कभी मैंने ये कोशन से ऐसा कोशन कभी देखा नहीं है आपके लिए कोशन है ये आप बताओगे बेटा इसका एंस्वर एल्ट और एच्टी लाइनों में काम करने वाले इलेक्ट्रीशियन के पास में क्या होना जरूरी है आपने आईटीए कर रखी है तो बताओ बेटा क्या होना जरूरी है अधार काड होना जरूरी है ड्राइविंग लाइसेंस जरूरी है या रासन काड जरूरी है या फिर 3 या फिर क्या जरूरी है वायर में प्रणापत्र जरूरी है तो बताओ बेटा क्या जरूरी है नेक्स्ट कुशन के बात करें बेटा हाँ 39 के बताओ या 39 30 अर्भू क्या हो बेटा कॉशन नमबर लिखके छोड़ दिया अपने बुपेंदर कुमार पाल रा पाल हां सोरी विशाल तो रशिया ए ए ए ए ए अब बेटा बता दें आपको थोड़ा सा अधार काड आपकी आइडेंटी प्रूफ होता है ड्राइविंग लाइसेंस बेटा आपको यह बताता है कि आप गाड़ी चलाने वाले हो रासन कार्ड से बेटा रासन मिलता है ठीक है ना और वायर मैं प्रणाम पत्तर से बेटा आप काम कर सकते हो उके बिलकूल चले आगे बिलकूल राइट एंसुरए नेक्स्ट कोशन की बात करते हैं बेटा चालिस नमबर कोशन की कल भी कोशन मैंने यह करवाया था अगर आपने कल किसी कलास टेंट की तो देखो यह कोशन आपका देखो बेटा next questions ये question मैंने बेटा करवा भी रखा है आपको और काफी अच्छा question है कल भी बेटा इसके बरें डिस्कस किया था किसी power wiring परनाली में तामबे वाले conductor में अधिक्तम अकार आपका कितना होना चाहिए copper की बात कर रहा है कि 1.5 mm होना जरूरी है 1.5 mm होना बहुत जरूरी है ओके चलो ठीक है बेटा तो आज के लिए बस इतना है बेटा 40 questions डिस्कस किये हैं बाकि जो अपने बच गए कितने questions बच गए अभी अभी बेटा इस पेपर में आते हैं 500 questions टेक्निकल के जानते हो ना 110 questions अभी बाकि है जो अपन कल डिस्कस करेंगे आज के लिए बस आपका इतना ही तो बिल्कुल बेटा रहुल कान ए ए ए ए एंसर बिल्कुल सही है बेटा 1.5 mm square अपन क्या करते हैं गरों में यूज में लेते हैं अगर आपका अलुमूनियम वायर पुछे ना तो कितना होगा डाई एमम होगा कितना होगा 2.5 mm अलुमूनियम का पुछे लेते बेटा कहीं बार तो आज के लिए बताएं बेटा और याद रहें कि मौनिंग में जो अपनी रही है वायरिंग चल रही है यहां पर परतीव कुमार बोल रहे हैं चालीसमें से 40 कोशन सही है क्योंकि बेटा आप बहुत टाईम से क्लास ले रही है यार प्रपरली क्यों प्रदीब कुमार आपके 40 में से 40 कोशन्स रामराय मेना है कि बेसा दो कोशन गलत होगे ओके बेटा आपके दो कोशन गलत होगे प्रदीब कुमार के तो ठीक है बेटा ओके प्रदीब कुमार ओके रामराय के 38 है बिल्कुल बेटा देखो गरोथ बढ़ती जाएगी जब प्र ठीक है ठीक है चंदर परसाद बोल रहे हैं 40 कुशन सही है क्या बात है चलो अच्छी बात है बेटा आपके कुशन सही होते रहें आप हमारे टेलेग्राम गुर्फ को जोइन कर लें वहां पर आपको ये पीडिय आपको मिल जाएगी चलो बेटा ठीक है आज के लिए बस इतन ही कल मिलते हैं दस बजे बाई बाई गुड नाइट